time and work का पहला पार्ट प्लेलिस्ट में है और उसमें हमने देखा था कि दो आदमी पहले अलग-अलग दिनों में काम करते थे और फिर हमने बताना था कि ये मिलकर काम को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। आज देखिए ये सेकंड पार्ट है, इसमें देखिए दो आदमी पहले मिलकर के काम करेंगे, फिर उनमें से कोई एक आदमी काम करेगा, फिर एक आदमी जो बच जाएगा वो हमको बताना होगा कि ये पूरे काम को कितने दिन में पूरा कर देगा। आप इस क्वेश्चन को देखिए, वैसे ही एलसीएम मेथड से निकालेंगे जैसे हमने पहले निकाला था। ए और बी मिल के किसी काम को दो दिन में कर रहे हैं, ए और बी मिलकर के किसी काम को दो दिन में कर रहे हैं। अब देखिए ए अकेला इस काम को छः दिन में कर सकता है। ए अकेला कितने दिन में कर सकता है? छः दिन में कर सकता है। अब इनका एलसीएम लेंगे, जब एलसीएम लेंगे तो छः आएगा, छः को भाग करेंगे दो से तो तीन आ जाएगा, छः को छः से भाग करेंगे तो एक आ जाएगा। अब देखिए थोड़ा सा ट्विस्ट है इसमें, ए का एक दिन का काम जो है वो एक, एक दिन में एक काम कर रहा है, ए प्लस बी मिल कर के एक दिन में तीन काम कर रहे हैं, लेकिन देखिए ए एक दिन में एक काम कर रहा है तो एक यहाँ पर लिखेंगे एक काम कर रहा है। अब देखिए ये दोनों का काम है तो तीन कर रहे हैं, इसका मतलब ये बी है जो दो काम कर रहा है एक दिन में, ठीक है ना। तो दोबारा देख लेते हैं, ए यहाँ से पता चल गया एक दिन में एक काम करता है तो जहाँ पर भी एक ही काम करेगा, लेकिन बी इसमें दो काम करेगा तभी तो मिलकर के ये तीन काम करेंगे। अब देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, बी इस काम को कितने दिन में कर लेगा। तो देखिए बी कितने दिन में कर लेगा, पूरा काम छः है, अब हम डिवाइड करेंगे, लेकिन एक दिन का काम जो है वो दो है, तो दो से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे तो तीन आ जाएगा। तो बी इस काम को कितने दिन में पूरा कर लेगा, तो बी इस काम को तीन दिन में पूरा कर लेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको वीडियो को पॉज करना है और पॉज करने के बाद आप खुद इसको निकाल करके देख सकते हैं, ठीक है ना। अगर नहीं हुआ तो हमसे देख लीजिए और बाद में आंसर को आप मैच भी कर सकते हैं। देखिए वैसे ही निकालने हैं, हमने सभी के सभी क्वेश्चन ऐसे ही लिए हैं, आपको बिल्कुल आसान लगेंगे, ठीक है ना। चलिए ए और बी दोनों एक काम को आठ दिन में कर रहे हैं, वैसे ही लिखेंगे ए और बी, ए और बी दोनों एक काम को आठ दिन में कर रहे हैं। बी इस काम को दस दिन में कर सकता है, तो बी कितने दिन में कर सकता है, दस दिन में कर सकता है। अब इनका हम लोग एलसीएम लेंगे, जब एलसीएम लेंगे आठ और दस का एलसीएम चालीस आ जाएगा, आठ पंजे चालीस तो दस चौक चालीस। तो ये देखिए ए और बी मिलकर के एक दिन में पाँच काम कर रहे हैं, अकेला बी एक दिन में चार काम कर रहा है, अकेला बी एक दिन में चार काम कर रहा है, इसका मतलब ए एक दिन में एक दिन में एक काम कर रहा है, चार और एक पाँच, तभी तो मिलकर के पाँच कर रहे हैं एक दिन में। अब देखिए इसमें पूछा गया है ए इस काम को कितने दिन में पूरा कर लेगा, तो ए कितने दिन में, ए एक दिन में तो एक काम करता है, लेकिन काम टोटल चालीस है, तो चालीस से डिवाइड करेंगे, चालीस को डिवाइड करेंगे एक, एक से, तो देखिए चालीस दिन इसको लग जाएंगे, तो इसका आंसर होगा चालीस दिन।
देखिए दोबारा बता देते हैं, पहले एलसीएम लेना है, एलसीएम को फिर बाद में हम डिवाइड करेंगे दिनों से, तो एक एक दिन का कार्य निकल आएगा। ये दोनों का कार्य होगा और ये सिर्फ बी का कार्य होगा, एक दिन मतलब एक आदमी का कार्य होगा। जब एक आदमी का कार्य होगा तो वहाँ पर हम देख लेंगे, यहाँ पर देखिए ये भी एक इसमें भी काम कर रहा है, तो ए प्लस बी मिलकर के पाँच काम कर रहे हैं, इसका मतलब ए अकेला एक दिन में एक काम कर रहा है। टोटल काम चालीस है, तो डिवाइड करेंगे चालीस दिन उत्तर आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपने वीडियो को पॉज करना है, उसके बाद खुद ट्राई करना है और उसके बाद आंसर को आप मैच कर सकते हैं। देखिए ए और बी मिलकर किसी काम को सोलह दिन में कर रहे हैं। ए और बी मिलकर के किसी काम को सोलह दिन में कर रहे हैं। अब देखिए अकेला बी इस काम को अस्सी दिन में पूरा कर सकता है। अकेला बी इस काम को अस्सी दिन में पूरा कर सकता है। अब देखिए इनका एलसीएम अस्सी हो जाएगा, सोलह पंजे अस्सी, अस्सी एकम अस्सी। देखिए ए और बी एक दिन में पाँच काम कर रहे हैं, बी अकेला एक दिन में एक काम कर रहा है, तो बी एक दिन में एक काम कर रहा है, इसका मतलब ए अकेला एक दिन में चार काम कर रहा है। अब देखिए टोटल काम तो अस्सी है, तो डिवाइड करेंगे, देखिए बीस चौक अस्सी, तो बीस दिन लग जाएंगे अकेले ए को पूरा काम करने में। यही इसने पूछा है, ए इस काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है, तो बीस दिन इसका उत्तर आ जाएगा। अब इस नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, राम किसी काम को चौदह दिन में कर रहा है, तो राम कितने दिन में कर रहा है, चौदह दिन में कर रहा है। और राम और मंगू दोनों इस काम को दस दिन में कर रहे हैं। राम और मंगू मिलकर के कितने दिन में कर रहे हैं, दस दिन में कर रहे हैं, तो इनका एलसीएम सत्तर हो जाएगा, चौदह पंजे सत्तर और दस गुणा सात सत्तर। अब देखिए राम अकेला एक दिन में पाँच काम कर रहा है, तो राम कितना काम कर रहा है, पाँच। इसका मतलब ये मंगू है वो दो दिन का, दो काम कर रहा होगा एक दिन में, तभी तो पाँच और दो मिलकर के सात काम कर रहे हैं एक दिन में। अब देखिए मंगू इस काम को कितने दिन में करेगा, तो मंगू एक दिन में तो दो काम कर रहा है, लेकिन टोटल काम सेवेंटी है, सत्तर है, तो इसका मतलब ये इस काम को कितने दिन में कर देगा, पैंतीस दिन में कर देगा, तो इसका उत्तर आएगा पैंतीस दिन। अब आगे के जो क्वेश्चन हैं वो हमने आपकी प्रैक्टिस के लिए डाले हैं और आपने उनको करना है और आंसर को मैच कर लेना है। ये सभी क्वेश्चन एक जैसे ही है और आपको इसमें कोई डाउट रहना ही नहीं चाहिए। धन्यवाद, जय हिंद।